ज्ञान समझ में आने लग जाए, ज्ञान सहज लगने लग जाए, ये मार्ग बड़ा सुविधाजनक लगने लग जाए। एक बात सभी इसे बहुत स्पष्टतः समझें कि आपको सहज वो इसलिए नहीं लग रहा है कि ज्ञान मार्ग सहज है, बल्कि आपको यह मार्ग सहज इसलिए लग रहा है क्योंकि गुरु ने अपनी शख्सियत, अपनी करुणा, अपनी दया ऐसी बरसाई है कि कठिन से कठिन शब्द भी तुमको सहजता से समझ आ रहा है। जैसे छोटे बच्चे के प्रश्न पूछने पर माँ पिता उसकी बुद्धि जितने सत्य को संभाल पाए, समझ पाए, वो उतने भर शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। बच्चा बड़ी गहरी बात पूछ ले, पर माँ बाप उसका जवाब ऐसी सरलता से देते हैं क्योंकि उसकी बुद्धि अभी उतना ही समझ पाएगी। इसलिए जितना उत्तर माँ पिता ने दिया और बच्चे की इस छोटी सी अकल को संतुष्टि हो गई और धीरे धीरे वो यह जानता है कि मेरे माँ बाप ने मुझे सब बता दिया, अब मुझे अब सब पता। माँ पिता ने उसे सब बताया नहीं क्योंकि अभी उसके सब समझने की योग्यता नहीं, पर बालक की सुविधा हेतु बालक को जितना समझ आ सके उतना भर उद्बोधन जैसे माँ पिता देते हैं, ऐसे ही Shri Krishna ने ज्ञान को ऐसा सहज करके छठे अध्याय में सामने रखा कि सुनने वाले सभी श्रोताओं को यही लगा कि भाई ये तो बड़ी बात आसान थी, तो काम हो गया। हालांकि छठे अध्याय और अब सातवें अध्याय में एक लंबा अंतराल आया है और इस लंबे अंतराल में आप साधकों ने अपने अंदर झांक के देखा ही होगा, न द्वेष्टि न कांक्षति इत्यादि जो भगवान ने बातें कही थी कि जिसने अपने तत्व को जाना, अब उसके लिए क्या शुभ क्या अशुभ, क्या शत्रु क्या मित्र, क्या दुख क्या सुख, क्या हर्ष क्या शोक, जीवन के सभी द्वंद्वों से पार हो गया। अब छठे अध्याय के समापन होने और सप्तमे के शुरू होने के बीच में जो वक्त तुमने जिया है, उस वक्त में तुम्हें क्या समझ आई कि तुम्हारे लिए शुभ अशुभ सब द्वंद्व खत्म हो गए?
कोई शत्रु ना लगा, कोई मित्र ना लगा, कोई वैरी ना लगा, कोई मित्र, कोई हितैषी ना लगा। जिस प्रेम में कोई शर्त ना हो, जिस प्रेम में कोई कंडीशन न रखे जाए, जिस प्रेम में समर्पण पूरा हो और समग्रता से हो, जिस प्रेम में संशय ना हो, जिस प्रेम में कटुता ना हो, जिस प्रेम में कोई विद्रोह ना हो, जिस प्रेम में कोई दुराचार ना हो, जिस प्रेम में कोई स्वार्थ ना हो, वही प्रेम Ananya-prem होता है। एक हिंदी के कवि ने लिखा था कि दूध और पानी में Ananya-prem हुआ। दूध और पानी को मिलाया गया, मिलाप से ये जो इनका संबंध बना, उस संबंध में पानी ने अपने आप को पूरी तरह से दूध में तन्मय कर दिया। जब आपने उसे अग्नि पर चढ़ाया गर्म करने के लिए, तो भाप बन के जल मरा पानी, दूध वहीं रहता। तो Ananya-prem का अर्थ हुआ जब आप अपने आप को समर्पित कर दें इस तरह से कि समर्पित करने वाले को समर्पण का भी ध्यान न रह जाए। हाथ में बोर्ड तख्ती पकड़ के सबको सुनाता न फिरे, मैंने समर्पण कर दिया, मैं ईश्वर पे अपने आप को न्यौछावर कर दिया, मैंने अपने आप को गुरु पर न्यौछावर कर दिया। जो इस तरह की अनाउंसमेंट्स करते हैं वो अभी समर्पित नहीं है, इसलिए बोल रहे। Ananya-prem का अर्थ क्या है? जब प्रेमी यह भी ना कहे कि मुझे प्रेम है। जब आप ऐसा कहते हैं कि मुझे प्रेम है, इसका मतलब तुम्हें अपने होने का एहसास है, इसीलिए तो आप अपने आप को परिभाषित कर रहे हो और ये दिखा रहे हो कि दूसरों में नहीं है या दूसरों में कम है और मेरे में ज़्यादा है। अगर अर्जुन बोलता ना, हे कृष्ण मुझको तुमसे Ananya-prem है, तो ये झूठ हो जाती बात। यहाँ अर्जुन नहीं, यहाँ कृष्ण कह रहे, हे अर्जुन तुझको मुझ में अनंत प्रेम है। कितना? मय्या सक्त मना, जैसे मन घर देह परिवार में आसक्त हो जावे तो अपने आप को उनसे अलग नहीं देखता।
अपनी मैं को उनमें मिला देता है। मेरे बच्चे नहीं, मैं ही बच्चे हो जाता। तभी तो तीसरी जमात में बच्चे ने 90% मार्क्स लिए तो खुश उसकी माँ हो रही होती। ये नहीं कहेगी, कहने में तो यही आएगा कि मेरे बच्चे के 90% मार्क्स आए हैं, पर वो कह ये रही है, वो महसूस ये कर रही है कि मेरे आए। बच्चे की सफलता में अपनी सफलता देखता है, बच्चे की विजय में अपनी विजय देखता है, बच्चे की हार में अपनी हार देखता है। और तमाम माँ बाप की ये कोशिश रहती है कि जो वो खुद ज़िंदगी में नहीं कर पाए, अब वो अपने बच्चों के ज़रिए अपनी इच्छाओं को पूरा कराना चाह रहे हैं। खुद तो कंपाउंडर भी नहीं बन पाया, बेटे को कहता डॉक्टर बन। उसमें वो सौ तर्क दे सकता है, मुझे अवसर नहीं मिला, गरीबी थी, हम काम कर रहे थे, हमें मौका नहीं मिला, बच्चे तुम्हें मिल रहा है, इसका फ़ायदा उठाओ। परिवार से जो आपकी आसक्ति है, इस आसक्ति के कारण आप ये नहीं कहते हो कि ये मेरे बच्चे हैं, आप उन बच्चों में भी अपने ही मैं की एक्सटेंशन देखते हो। Extension becomes the part of the main body. बच्चे आपकी अपनी एक्सटेंशन दिखती है और तुम्हारे पोते दोते वो एक्सटेंशन और आगे फर्दर सिस्टर कंसर्न एक और खुल गई। तो पुत्र से अधिक प्यारे पोते और बेटियों से अधिक प्यारे दोते। तो बच्चों से तो अपनी ममता जैसे तैसे शायद हटा भी ले, लेकिन जो ममता पोतों में और दोतों में फंसती है ना, उसमें से तो निकलते हमने नहीं देखा लोगों को, फंसते हुए जरूर देखा। यह भी है, अपने बच्चों के पालन पोषण करने में जो गलतियां हुई हैं और अकल देर से आई है, तो सोचता है कि अभी अपने जो अब आगे जो पोते या पोतियां हैं उनको और भी अच्छा देंगे, क्योंकि ये तो मेरे ठीक से पल नहीं पाए, इनको ठीक से बनाएंगे। इसलिए दादा हमेशा पुत्र को कोसता हुआ और अपने पोते को सा-, सराहना देता हुआ दिखेगा। तू गधा, ये निकलेगा लायक, तू तो गधा निकला, हाँ, बीवी का गुलाम निकला, तेरे बच्चे को ठीक से पालेंगे, इसको ठीक से संस्कार देंगे। बेटे ने पलट के बाप से कहा कि गधे का पुत्र गधा ही तो होगा, गधे का पुत्र घोड़ा तो हो नहीं जाएगा।
परिवार में आसक्ति, कार में आसक्ति, रुपये में आसक्ति, बिजनेस में आसक्ति। आसक्ति सिर्फ बंधन नहीं होता है। आसक्ति का अर्थ यह है कि आप उस चीज के साथ अपने मैं को जोड़ देते हो और अपने मैं की प्रोजेक्शन उसमें आप पाते हो। You begin to see yourself in those people, in those objects, in those things. Krishna कह रहे हैं, हे अर्जुन, तुझको मुझसे अनन्य आसक्ति है। आसक्त मनः, तेरा मन मुझी में आ सकता है। भले भाई हैं तेरे चार, भले पत्नी है तेरी सुंदर, एक नहीं अनेक पत्नियां, पर तेरा मन मेरे में ही लगा। देखें, आप जिसके साथ अपने मन को जोड़ेंगे उसके गुण आप में जरूर रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। हमारा मन बिल्कुल शीशे की तरह है, और ऐसा शीशा है जैसा कि जानो कैमरा का लेंस। कैमरा के लेंस के आगे जो आ जाएगा कैमरा उसी को अपने में कैद कर लेता। पुराने कैमरा, मैं रील कैमरा की बात नहीं कर रही हूँ, मैं डिजिटल कैमरा की बात कर रही हूँ जिसमें स्पेस भी बहुत सारा होता है। जो आता जाएगा वो उसको रिकॉर्ड करता जाएगा, अपने हार्ड डिस्क में उसको सेव करता चला जाएगा। हमारा मन बहुत ज़्यादा जल्दी प्रभाव में आ जाता है। हम जिनके पास भी उठते हैं, बैठते हैं, जिनको सुनते हैं, जिनको सोचते हैं। आप किसको सोचते हो? सुनना बड़ी बात नहीं है, सुनने का भी असर तो है, पर सुनने से भी ज़्यादा बात कीमती यह है कि तुम सोचते किसको। लोग सुनते तो हैं गुरुओं को, पर सोचते हैं बच्चों को। सुनते हैं सत्संग को, पर ध्यान में उनके कारोबार होता है। So it is not what important what you listen, but what is important is what you retain in your mind. आप किसको बार-बार सोचते हो? आपके मन की वृत्ति किसमें बार-बार अटकती है? और जहां यह आपकी मन वृत्ति अटकेगी, आप पर उसका प्रभाव आता ही है, निश्चित ही आएगा। भगवान कह रहे हैं कि तुझको मुझ में Ananya-prem है, तेरा मन मुझ में लगा है। पार्थ योगम, हे पार्थ, तेरा मन, योग मन जुड़ना, तेरा मन मुझी में जुड़ गया।
और इस समग्रता से तू मेरे संग जुड़ा है कि अब मैं मेरे ऐश्वर्य, मैं मेरे रूप स्वरूप, मैं मेरी माया, इन सब वस्तुओं के विषय में अब तुझको बतलाता हूं, क्योंकि तू मेरा ही हो गया। आपका किसी से कितना ही प्रेम क्यों ना हो जाए, कोई दोस्त आपका कितना ही करीबी क्यों ना हो जाए, आप उसको अपनी तिजोरी का कोड नंबर तो नहीं दे देते हो। कई तो पति अपनी पत्नी को भी नहीं देते, बोले ये रुक, जो चाहिए बता मैं देता हूँ। आज भगवान अपने सारे ट्रेजर हाउस को अपने प्यारे अर्जुन के लिए खोलने जा रहे हैं और कृष्ण कह रहे हैं कि चूंकि तू मदाश्रिय, तू मेरे आश्रित हुआ है, मेरे में जुड़ा है, मेरे से Ananya-prem है, मेरे में ही तेरे मन की आसक्ति है, इसलिए जो मेरी समग्रता है, मुझे अब तू मेरी समग्रता में जान। पहले Shri Krishna ने अपने आत्मस्वरूप का ज्ञान, अपने तत्व स्वरूप का ज्ञान, अपने वास्तविक अस्तित्व का बोध अर्जुन को दिया। अब कृष्ण कहते हैं मेरे इस साक्षी, मेरे इस ब्रह्म रूप के साथ जो और सब समग्र बल और ऐश्वर्य है, अब तू मेरे उस बल, अब तू मेरे उस ऐश्वर्य के विषय में भी जान। असंशयम समग्रम माम यथा जास्यसि तच्छृणु। सुनो, शृणु माने सुनो, बहुत ध्यान से सुनो। अभी तक मेरे बारे में सुना था, अब मेरे बल और मेरे ऐश्वर्य के बारे में सुनो। सप्तम अध्याय गीता का एक तरह से सबसे ज्यादा कम समझ आया है लोगों, और उसका कारण क्या है मैं वह भी बतलाऊंगी। कारण यह है कि कृष्ण के भक्तों ने कृष्ण को एक देह वाला, एक शरीर वाला, जो दिव्य है शरीर, सर्वगुण संपन्न है, सात्विकी है, ऐश्वर्यवान है, पूरे जगत का नियंता है, और उस ऐश्वर्य से युक्त कृष्ण को ईश्वर की कोटि में बैठाया और फिर कहा कि कृष्ण, कृष्ण हम जीवों से भिन्न है, अलग है, और उसका सबसे बड़ा सबूत ये अध्याय है। अब इस अध्याय के जैसे जैसे आगे श्लोक निकलेंगे तहाँ मैं इस बात को फिर खुलासा करूंगी कि कहाँ आकर के लोग अटके, क्योंकि वो छठा अध्याय सारा भूल गए, वो लोग अटक अटक गए, वो कृष्ण की देह में अटक गए। जिनको छठा अध्याय याद रहा वो कृष्ण के वास्तविक स्वरूप, आत्म स्वरूप को दृष्टिगोचर रखते हुए फिर सप्तम अध्याय में वो फंसेंगे नहीं, फिर वो सप्तम को भी ठीक से समझ पाएंगे। Shri Krishna कहते हैं, ज्ञानम ते अहम सविज्ञानमिदं वक्ष्याम्यह शेषतः यज ज्ञात्वा नेह भूयो अन्य अन्यज ज्ञातव्यं वशिष्यते। भगवान कहते हैं मैं तेरे लिए सविज्ञानम ज्ञानम। अब यहाँ दो बात आ रही है, एक विज्ञान एक ज्ञान। जो जानकारियां पदार्थ के विषय में हों उन्हें हम कहते हैं विज्ञान। जो जानकारियां आत्मस्वरूप के लिए हों वो है ज्ञान। ज्ञान विज्ञान, पदार्थ और ऊर्जा, पदार्थ और कहो आत्मा। तो जो पदार्थ के बारे में बोध करावे उसे हम कहते हैं विज्ञान, और जो आत्मस्वरूप का बोध करावे उसे हम कहते हैं ज्ञान। भगवान कहते हैं अब जो तू मुझसे सुनेगा ये विज्ञान सहित ज्ञान है। जो लोग ये सोचते हैं कि western science is the pioneers और the father of the science, they are highly ignorant. जब पश्चिमी सभ्यताओं का नामो निशान भी नहीं था, उस काल में Shri Krishna ने विज्ञान शब्द का उपयोग किया। ज्ञान ही नहीं, हे अर्जुन मैं तुझको विज्ञान भी का भी अब मैं बोध कराऊंगा। और अशेषतः वक्ष्यामि यत्, संपूर्णता से कहूंगा, कोई चीज छोड़ूंगा नहीं मैं। जब कृष्ण जैसा टीचर हो, कृष्ण जैसा आचार्य हो, कृष्ण जैसा गुरु हो सामने, तो कोई चीज रह भी कैसे सकती है, कोई चीज बच भी कैसे सकती है। भगवान कहते यज ज्ञात्वा नेह, इस ज्ञान, इस विज्ञान को मुझसे जानने के बाद भूया अन्यतः ज्ञातव्यम ना अवशिष्यते, फिर इसके बाद तेरे लिए कुछ भी इस संसार में जानने योग्य नहीं बचेगा। कंप्लीट नॉलेज, ज्ञान भी विज्ञान भी।
मनुष्याणां सहस्रेषु कश्चित् ददति सिद्धये यततामपि सिद्धानां कश्चिन् मां वेत्ति तत्त्वतः। मनुष्याणां सहस्रेषु, सहस्र कहते हैं हजार, भगवान कहते हैं हजारों लोग इस सृष्टि में, इस धरती में जो जी रहे हैं, इन हजारों में कोई कश्चित, कोई मेरी प्राप्ति के लिए यत्न करेगा। उस समय हजारों की संख्या चल रही है, चल रही थी, और आज की परिपाटी में हम कह सकते करोड़ों या कहो अरबों, अरबों मनुष्य इस धरती पर हैं। पर इन अरबों मनुष्यों में कितने मनुष्य हैं जो भगवान की खोज करेंगे? बोले कोई एक। अगर आज से पाँच हजार साल पहले भगवान सहस्रेषु शब्द का उपयोग कर रहे हैं, हजारों में कोई एक, आज के युग में हम कहेंगे अरबों में कोई एक। पहले तो अरबों में कोई एक, भगवान क्या है, ईश्वर कौन है, कहाँ है, कैसे हैं, हम, हमारा उनका संबंध क्या है, कैसे है, पहले तो इसको जानने की चाह अरबों में किसी एक के चित्त में आएगी। फिर इन अरबों में एक, जो अरबों होंगे, माने पहले एक, अरबों में कोई एक, out of millions one will seek, then out of these millions of seekers one will come to know what I am. ख्याल रहे ये बात मैं नहीं कह रही हूँ, ये बात Shri Krishna कह रहे हैं। करोड़ों में, अरबों में कोई एक तो मुझ ईश्वर को जानने की चाह करेगा, और फिर करोड़ों मुझे जानने की चाह रखने वालों में से कोई एक मुझको समझ पाएगा, कोई एक मुझ तक पहुंच पाएगा। अनंत सिद्धि, अनंत यत्न करने वालों को भी सिद्धि प्राप्त नहीं होती। क्यों नहीं होती? इसीलिए नहीं होती है कि मन जितने जोर से तुम्हारा कार्य करता है उतने जोर से आपके अंदर तत्व जानने की इच्छा काम नहीं कर रही।
तुम्हारे मन में हजारों हजारों विचार उठते हैं, उन विचारों में एक विचार ये भी कभी-कभी आ जाता है, आत्मा क्या है जान लें, भगवान क्या है जान लें। So out of thousand it is just one thought, and this thought is also not constant one. भूख लगती है तो रोटी की चाह आ जाती है, थकान होती है तो आराम की चाह आती है, थकान ज़्यादा हो जावे तो नींद की चाह आती है। शरीर के सुख चाहिए, इंद्रिय के सुख चाहिए, मन को थ्रिल चाहिए, जॉय चाहिए, एक्स्टेसी चाहिए। आंखें बहुत कुछ दुनिया में देखना चाहती है, कान बहुत कुछ सुनना चाहते हैं। तुम्हारी इंद्रियां इतनी बलवती हैं और मन में इच्छाएं इतनी बलवती हैं, एक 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 इच्छा का अगर तू नोट बनाने लगे तो तू खुद हैरान होगा कि इतनी इच्छाएं हैं मन में। बात छोटी सी है, आप भोजन करने बैठे, यहीं आश्रम में आप भोजन करने बैठे तो दाल रोटी चावल सब कुछ आ गया। इतने में आपकी नज़र पड़ी कि दो सामने वाली पंक्ति में कोई मीठी चटनी दे रहा है। अरे सबको दे रहे, हमें नहीं दिए। क्या करने आए आश्रम में? गीता सुनने आए। तो गीता सुनने आए तो गीता की चाह रखो, तो चटनी की चाह बीच में कहां से आ गई? बात समझ रहे हो? रामकृष्ण परमहंस एक कहानी कहा करते थे कि एक चील बहुत ऊंचे उड़ रही थी, इतने ऊंचे कि दूर तक देखो तो लगे जैसे एक काला धब्बा आकाश में उड़ा चला जा रहा है। अभी रामकृष्ण उसको देख रहे हैं और बड़े विस्मित हो रहे हैं कि कितना ऊंचा उड़ती है चील, क्या उड़ान है, क्या ऊंचाई है इसकी। हम आदमी तो छलांग मारे तो दो फुट की छलांग मार लेंगे, चार फुट की छलांग मार लेंगे, फिर पटक से जमीन पे आ जाते। ये चील को देखो कितने ऊंचे उड़ रही। शायद रामकृष्ण ने हवाई जहाज देखा भी नहीं होगा, तो उनके लिए चील की उड़ान और ऊंचाई बहुत बड़ी थी। इतने में क्या देखते हैं कि चील ऊपर से सीधे नीचे को आ रही और नीचे आकर के जमीन पर उतर गई। रामकृष्ण को बड़ी इच्छा हुई कि नीचे क्यों उतरी है, तो देखा जमीन पर एक मरा हुआ चूहा पड़ा था, वो चूहा खाने के लिए ऊपर से नीचे आई।
इस दृश्य को रामकृष्ण उदाहरण के लिए इस्तेमाल करते रहे कि तुम्हारा मन बिल्कुल इस चील की तरह ही है। अभी तो उड़ रहा है, बड़ा ऊंचा ध्यान हो जाए, समाधि हो जाए, मैं कौन हूँ पता लग जाए, ब्रह्म क्या है पता लग जाए, मोक्ष हो जाए, हाँ ब्रह्माकार वृत्ति जग जाए, और किसी एक विषय रूप मांस के ऊपर, मरे हुए चूहे के ऊपर धड़ से जाके गिरते हो। किसी एक इंद्री के भोग के लिए, वो आँखों का हो, कानों का हो, मुंह का हो, नाक का हो, या ये कि मेरी बहू मेरी इज्जत नहीं करती। There is a lot of controversy and fragmentation in the human mind. So for a moment you want to get moksha and the next moment you want to enjoy ice cream. Ice cream नहीं मिली। हाँ? देखिए, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आइसक्रीम मत खाइए या ना खिलाइए, खाइए भी खिलाइए भी, लेकिन खाना और खिलाना जिस समय हो रहा हो या जिस समय होना हो, सिर्फ उसी समय उसकी बात होनी चाहिए। ना आइसक्रीम सामने है, ना खाने कोई खिलाने वाला तुमको सामने है, और तुम मन ही मन में आइसक्रीम का विचार बनाते जा रहे हो। और उससे बुरी बात यह हो जाए कि तुम्हारे घर में आए और तुम्हारी माँ या तुम्हारी पत्नी ने सबको दिया और समहाउ तुम्हें नहीं दिया, भूल गई, उसे लगा शायद दे दिया होगा, सब खा रहे थे, वो सब में इतने बिजी हो गई। तुम अपने सामने दूसरों को खाते हुए देखो और इस इंतजार में बैठे रहो कि तुम्हें मिलेगा, तुम्हें मिलेगा, और तुम्ही को ना मिले। उस दिन तो बीवी की खैर नहीं है। करोड़ों में कोई एक इस मार्ग पर चलने की चाह करता है, और फिर इन करोड़ों खोज करने वालों में भगवान कहते हैं कि कोई एक है जो मुझ तत्व स्वरूप तक पहुंच पाता है, बाकी बीच में ही फिसल के रह जाते हैं।